हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी से हमारे Udhampur Srinagar Baramulla railway link project के एक्सटेंशन के बारे में, यानी कि उरी बारामूला सेक्शन के ऊपर जो है थोड़ा डीपली बात करने वाले हैं। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो लास्ट वीडियो के अंदर दोस्तों मैंने आप सभी से ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि किस तरीके से भारतीय रेलवे प्लान कर रही है हमारे इस बारामूला से लेकर के उरी के बीच में ट्रेन की सर्विस को या फिर नई रेलवे लाइन को देने की। और आप में से जिन नए व्यूअर्स ने वो वीडियो नहीं देखी है तो इसके लिए मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि इंडिया को आज़ाद हुए दोस्तों लगभग 77 ईयर्स होने वाले हैं। एंड करेंटली भी हम लोग बात करें तो Jammu and Kashmir में एक प्रॉपर वे में ट्रेन की सर्विस जो है नहीं दी जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर रहने वाले लोग काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। भले हम लोग बात करें पैसेंजर ट्रैवल को लेकर के या फिर गुड्स के ट्रांसपोर्टेशन को लेकर के, तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं ट्रैवल करने में, क्योंकि बाय रोड ही सभी को ट्रैवल करना पड़ता है। करेंटली अगर हम लोग बात करें तो Jammu and Kashmir में ट्रेन की सर्विस सिर्फ एसवीडी के कटरा तक एंड कटरा से आगे बनिहाल से लेकर के बारामूला तक दी जाती है। इसके अलावा Jammu and Kashmir में ट्रेन की सर्विस नहीं दी जाती है। यही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ की। सो भारतीय रेलवे दोस्तों प्लान कर चुकी है कि बारामूला से लेकर के उरी के बीच में, जो कि एलओसी के बहुत ही ज़्यादा नज़दीक एक टाउन है, यहाँ तक ट्रेन की सर्विस को देने का। एंड इस उरी बारामूला सेक्शन के लिए एरियल सर्वे भी कंडक्ट हो चुका है। कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो भी मे भी स्टार्ट कर दिया गया है। इसको लेकर के मैं श्योर नहीं हूँ हंड्रेड परसेंट, क्योंकि इसको लेकर के कोई भी मीडिया अपडेट्स जो है नहीं आ रही है पिछले कुछ समय से। एंड अब अगर मैं आप सभी से बात करूं कि कौन-कौन से स्टेशंस पड़ने वाले हैं हमारे इस उरी बारामूला सेक्शन के ऊपर। सो ट्रेन्स जो है दोस्तों बारामूला के कांसीपोरा से, कांसीपोरा, I hope कि मैं सही प्रोनाउन कर रहा हूँ यहाँ पर, उरी टाउन के लगमा स्टेशन तक जाया करेंगे। इस दौरान ट्रेन जो है क्रॉस करेगी सीरी, गैंटमुल्ला, बोनियार, लिम्बर, नौग्राम एंड उरनबुआ। तो हो सकता है कि प्रोनाउन करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही हो क्योंकि ये नाम थोड़े से नए हैं मेरे लिए। और 50 किलोमीटर्स का ऑलमोस्ट ये सेक्शन रहने वाला है। लेकिन दोस्तों ये सेक्शन ही सिर्फ 50 किलोमीटर्स का है, लेकिन यहाँ पर रहने वालों के लिए ये एक लाइफलाइन की तरह काम करेगा। अगर हम लोग बात करें हमारी इंडियन आर्मी या फिर टूरिज्म के लिए या फिर एम्प्लॉयमेंट को लेकर के, तो सभी चीज़ें जो है बूस्ट होने वाली है यहाँ पर। सबसे पहला जो बेनिफिट होगा दोस्तों यहाँ पर वो होगा हमारी इंडियन आर्मी को, क्योंकि लॉजिस्टिक ट्रांसफ़र करने में बहुत ही ज़्यादा ईजी रहेगा। इसके बाद जब ट्रेन की सर्विस स्टार्ट हो जाती है तो अल्टीमेटली यहाँ पर टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा और इसी वजह से यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगी, और एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी तो इससे इकोनॉमिकल ग्रोथ अल्टीमेटली होगी और हमारा गुड्स का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो भी बेहतर होगा। क्योंकि आप लोग जानते हैं उरी में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो है अखरोट एंड मेवे प्रोड्यूस होते हैं और इनके ट्रांसपोर्टेशन में करेंटली यहाँ के लोगों को जो है बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसी के साथ पैसेंजर्स भी कम समय में ट्रैवल कर पाएंगे, भले ही ये पचास किलोमीटर का सेक्शन हो, लेकिन यहाँ के लोग ही जानते हैं कि कितनी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इन्हें इस फिफ्टी किलोमीटर्स के लिए ही। सो Jammu and Kashmir में ट्रेन की सर्विस का इस तरीके से एक्सटेंशन होने जा रहा है दोस्तों आने वाले समय के अंदर, और हमारा कटरा बनिहाल सेक्शन भी आने वाले कुछ ही समय के अंदर जो है स्टार्ट हो जाएगा, ऐसी यहाँ पर उम्मीदें हैं। हालांकि कटरा बनिहाल सेक्शन की तो लेटेस्ट प्रोग्रेस आप लोग लगातार ही देखते हुए आ रहे हैं। सो देखते हैं दोस्तों कंस्ट्रक्शन की अपडेट्स कब से मिलना स्टार्ट होती है हमारे इस उरी बारामूला सेक्शन के ऊपर।
बताया जा रहा है कि साल 2024 के एंड तक दोस्तों यहाँ पर रेलवे लाइन को डालने का काम हो जाएगा, बट ऐसा पॉसिबल नहीं है मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि काफ़ी सारे टनल्स के ऊपर इस सेक्शन के ऊपर यानी कि उरी बारामूला सेक्शन के ऊपर भी काम करा जाएगा, स्टेशंस के ऊपर काम करना होगा, ब्रिजेस के ऊपर काम करना होगा, जो कि एक साल में पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। आने वाले दो से तीन साल लग सकते हैं। बाकी उम्मीद यही करते हैं कि ये प्रोजेक्ट भी जल्द से जल्द स्टार्ट हो। एंड उरी बारामूला सेक्शन का ये सेक्शन जब कंप्लीट होता है तो हमारा आखिरी स्टेशन बारामूला नहीं बल्कि उरी बन जाएगा। एंड उरी से लेकर के कन्याकुमारी तक ट्रेन की सर्विस जो है स्टार्ट हो जाएगी। इसको लेकर के आप लोग क्या कहेंगे कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो से रिलेटेड कुछ भी पूछना है या फिर बताना चाहते हैं तो कमेंट जरूर करिए।